आई बच्चों अब हम प्रतिलोम त्रिकुणमिती फलनों के गुणधर्म देखते हैं अभी आप जितने भी गुणधर्म पड़े हैं उनका प्रश्णों में किस प्रकार से हम अनुपरयोग करेंगे और प्रश्णों को हल करेंगे इसके लिए हम कोश्चन लेते हैं जैसे माली जे ब्यांजक 10 inverse of root 3 minus cot inverse of minus root 3 का मान ग्याद कीजिए माली इस प्रकार से पूछा गया question तो जब हम इसको हल करेंगे हमारा ब्यांजक क्या है 10 inverse of root 3 minus cot inverse of minus root 3 इसका माल निकालना है तो इसमें सबसे पहले हम इस ब्यांजक पर गौर करेंगे क्या दिख रहे हैं ये आपको फार्मूला पता है cot inverse of minus x is equal to pi minus cot inverse x होता है ठीक है बच्चों तो हम therefore इसके जगए हम इस ब्यांजक को पयोग करेंगे या सुत्र को पयोग करेंगे 10 inverse of root 3 minus cot inverse of minus root 3 is equal to 10 inverse of root 3 minus अब इसका मान यहां रख देते हैं pi minus cot inverse x अब हम bracket open करते हैं 10 inverse of root 3 minus pi plus cot inverse ये बच्चों root 3 होगा ठीक है x यहांपर क्या है root 3 है तो ये हो गया cot inverse of root 3 अब हम क्या करते हैं इनका pairing करते हैं तो इसका रूप कैसा हो जाता है बच्चों देखिए 10 inverse of root 3 plus cot inverse of root 3 इसका pairing किया और minus pi अब इसमें देखिए बच्चों क्या दिख रहा है आपर पूरक गुंड दिख रहा है 10 inverse x plus cot inverse x क्या होता है pi by 2 तो हम इसके जगा हम pi by 2 लिख सकते हैं और minus pi यहाँ पर reason लिख दिजे since 10 inverse x plus cot inverse x is equal to pi by 2 होता है therefore pi by 2 minus pi minus pi by 2 ठेख है बच्चों तो यहाँ पर आप देख रहे हैं इस प्रगुन का उप्योग हुआ है और इस प्रगुन का उप्योग हुआ है दो प्रगुन का उप्योग हुआ है तो इस प्रकार से 10 inverse of root 3 minus cot inverse of minus root 3 is equal to minus pi by 2 यह हमारा answer होगा तो इस प्रकार से हम सिद्ध कर सकते हैं हम और question लेते हैं अलग-अलग प्रकार के question लेते हैं जिसमें अलग-अलग गुन धर्मों का अनुप्योग होता है नाइश question लेते हैं हम लोग question है 10 inverse of 2 by 11 plus 10 inverse of 7 by 24 is equal to 10 inverse half यह सिद्ध करना है जैने बच्चों इसको हाल करते हैं कौन सा फार्मूला यह कौन सा गुंधर में उप्योग होगा यह ध्यान रखना है तो सिद्ध करना है कोई भी एक पक्ष को लेंगे दूसरे पक्ष के बराबर लाएंगे तो चलिए हम इसमें left hand side लेते हैं बच्चों दो पद है इसमें 10 inverse 2 by 11 plus 10 inverse 7 by 24 अब सबसे पहले बात यह देखने हैं 10 inverse x plus 10 inverse y कब लगा पाते हैं इसमें जो फार्मूला दिख रहा है इस सुत्र को आपको याद रखना है यह कब लगता है जैसे 10 inverse x plus 10 inverse y का रूप है इसको हम एक कौन की रूप में कैसे लिख सकते हैं is equal to 10 inverse of x plus y upon 1 minus x into y और यह कब लागू होता है जब x into y is less than 1 होना चाहिए तब हम लगा सकते हैं तो सबसे पहले हाँ पर देख लो यह x है और यह y है क्या इसका जो है बुनन फल जो है less than 1 है आप देख सकते हैं 2 by 11 into 7 by 24 ठीक है तो यह आ रहा है आप देख रहे हैं 7 by 132 which is less than 1 देख रहे हैं बच्चों तो हम यह formula apply कर सकते हैं तो therefore इनको हम एक कोण के रूप में लिख सकते हैं यह formula लगा दिया 10 inverse of x plus y 2 by 11 plus 7 by 24 upon 1 minus 2 by 11 into 7 by 24 इसको हम simplify कर देते हैं बच्चों 10 inverse आप इसका calcium ले लिजे तो इसका into calcium ले ले लेंगे और यह होगे 24 दुनिया 44 और 11 सत्य ससत्तर और होल अपान में यह हो जाएगा दोनों को गुना कर दीजे ग्यारा गुनित 24 माइनस साथ दुनी चौदा और अपान में 11 गुना 24 तो यह केंसिल हो गया अपान जो है अपान के साथ केंसिल हो गया बज गया 10 inverse आप इसको जोड़ दीजे तो यह हो गया आपका आठ साथ पंदरा और साथ चार ग्यार एक बारा और इसको भी सॉल कर दीजे ग्यारा चौक चौम आलिस ग्यार दी बाइस चार चब्विस माइनस चौदा इसको हम फिर सारल करते हैं एक सो पच्छिस अपान 0 5 2 ठीक है बच्छों हाल कर दिया 264 में चौदा घटा दिया 10 inverse आप एक बार में एक कम और दूनी 10 inverse of 1 by 2 is equal to right hand side तो इस प्रकार से बच्छों देखी पहले आपको यह सर्थ लगाना है यदि यह सर्थ का पालन होता है x into i is less than 1 तो आप यह फार्मूला अपलाई कर सकते हैं ठीक है बच्छों अब हैं next question लेते हैं next question लेते हैं बच्छों question है सिद्ध कीजिये 2 10 inverse half plus 10 inverse 1 by 7 is equal to 10 inverse of 31 by 17 तो चलिए हम इसको हल करने के लिए left hand side लेते हैं बच्छों इसका left hand side है 2 10 inverse half 1 by 2 plus 10 inverse half 1 by 7 अब यहां पर अपने को सोचना है कि 2 10 inverse half इसके पहले सोचना है तो हमारे पास 2 10 inverse x का फार्मूला है इसको आपको याद रखना है 2 10 inverse of x अब 2 10 inverse of x के 3 फार्मूला है एक sin inverse x के रूप में है दूसरा कास inverse के रूप में है तीसरा 10 inverse के रूप में है तो चुक्कि यहां पर दूसरा जो पास है 10 inverse वाला तो आप 10 inverse वाला लगाईए यह होता है 2 10 inverse x is equal to 10 inverse of 2 x upon 1 minus x square तो इसमें हम यह फार्मूला लगा देंगे तो 10 inverse of 2 into half by 1 minus half का whole square और plus 10 inverse 1 by 7 इसको simplify कीजिए तो हमको मिलेगा बच्चों 10 inverse of 1 आपान यह 1 by 4 हो गया 1 by 4 1 minus 1 by 4 4 minus 1 याने 3 by 4 अब प्लस 10 inverse 1 by 7 जहां रहे बच्चों अब यह हो गया आपका सरहल करेंगे तो 10 inverse of 4 by 3 plus 10 inverse of 1 by 7 अब यहां पर ध्यान रखने बच्चों यह जो फार्मूला है second formula 10 inverse x plus 10 inverse y 10 inverse x plus 10 inverse y is equal to 10 inverse of x plus y upon 1 minus xy जब xy is less than 1 तो आपको test करना है 4 by 3 और इंटो 1 by 7 कितना रहा है 4 by 21 which is less than 1 जो कि x से छोटा है x से छोटा मतलब यह फार्मूला अप्लाई कर सकते हैं तो हम अप्लाई करते हैं then 10 inverse of 4 by 3 plus 1 by 7 अपान 1 minus 4 by 3 into 1 by 7 और simplify करते हैं बच्चों इसको 10 inverse half कितना हो गया यह एल्सियम 21 हो गया और यह हो गया 7 चोग 28 ठीक है और 3 एकम 3 ठीक है यह यहाँ गुणा हो जाएगा यह यहाँ गुणा हो जाएगा ठीक है बच्चों अप्वान यहाँ पर भी 721 एल्सियम हो गया 21 minus 4 बटे 21 फिर इसको सरल कर दीजे 21 केंसील हो गया यह आ गया 10 inverse half 28 ठीक ठीक है और 21 में 4 घटाव 17 और is equal to right hand side तो इस प्रकार आप देख रहे हैं left hand side लेकर के सरल करते हैं हम इन गुण धर्मों को उप्योग करते हैं right hand side तक पहुँच सकते हैं इस प्रकार से left hand side is equal to right hand side सिद्ध कर सकते हैं पच्चों हम exercise के सवाल लेते हैं वीवित प्रस्नली के सवाल है यह question है आपके text book का SCRT के text book जो है उसका वीवित प्रस्नली के question है यह कहता है सिद्ध कीजिए sin inverse of 8 by 17 plus sin inverse of 3 by 5 और is equal to 10 inverse of 77 by 36 यह सिद्ध करना है अब यहाँ पर यह देखने हैं बच्चों कि इधर देखें left hand side sin inverse वाला है right hand side 10 inverse वाला है तो left hand side ले लेते हैं इसका left hand side is sin inverse of 8 by 17 plus sin inverse of 3 by 5 ठीक बच्चों अब इसमें फार्मुला लगाते हैं sin inverse x plus sin inverse y तो आपको यह फार्मुला आपको याद रखना है आपको यह तो x मतलब 8 by 17 into root over 1 minus y कि स्कार यह तो 3 by 5 कि स्कार यहने 9 by 25 plus y यहने 3 by 5 into root over 1 minus x square यहने 1 minus 8 by 17 के whole square तो 8 कि स्कार 64 और 17 का whole square 289 फार्मुला बिठा दिया फार्मुला बिठाने के बाद सिंप्लिफाई करना है सरल करना है तो root वाले को पहले सरल करते हैं 25 LCM हो गया 25 minus 9 16 तो यह 16 बटे 25 बन गया plus 3 by 5 into root over यह 289 जो है LCM हो गया और 289 minus 64 गटा दीजे तो 9 में 4 गटा है पांच 8 में 6 गटा है 2 और 2 कर 2 फिर इसको सिंप्लिफाई करेंगे साइन इनवर्स आफ 8 बटे 17 यह हो जाएगा वर्गमूल हो जाएगा इसका चार बटे 5 वैसी यहाँ पर 225 का वर्गमूल 15 दो सो नौशी का वर्गमूल 17 यह आपको मालूम होना चाहिए इसमें भूल भूले यह नहीं होना चाहिए ठीक है यहाँ पर एक सिली मिस्टेक से आपका पूरा आगे का गलत हो सकता है इसलिए आपको ध्यान रखना है तो चलिए इसको और सिंप्लिफाई करते हैं यह हो गया 17 पंचे 85 यह हो गया और यह आठ चोंग 32 प्लस 15 तिया 45 तिये हो गया साइन इन्वर्स आप 32 धन 45 पांच दो साथ चार तीन साथ और बटे यह हो गया 85 अब बच्चों यहाँ पर देखने हैं साइन इन्वर्स में कनवर्ट हो गया लेकिन जो जवाब राइट हैंड साइट टेन इन्वर्स आप सासात्तर बटे 36 तो आपको यहाँ पर याद दिला दू जैसे माली जी हम थोड़ा सीखते हैं यह जो साइन इन्वर्स आप सासत्तर बटे 85 है कोई कोण देता है आपको पता है मालोरी थीटा है तब क्या हो जाएगा बच्चों साइन थीटा कमान सासत्तर बटे 85 यह सीखना है अब साइन थीटा कमान क्या होता है लम बटे कर्ण यानि इसमें लम है यह कर्ण है और तेन थीटा कमान क्या होता है तेन इन्वर्स में निकालना है तो होता है लम बटे आधार मतलब आधार की जो रथ है तो आधार अब कैसे निकालेंगे तेन थीटा निकालना है तो आध आधार के लिए आप क्या कर सकते हैं करना का स्क्वेर माइनस लम का स्क्वेर ध्यान दीजे तो यहां से आधार मिलेगा आपको करना की स्क्वेर याने 85 का स्क्वेर माइनस 70 का स्क्वेर अब इसको आपको हल करना है यही मेन है बच्चों ठीक है कि साइन इनवर्स को 10 इनवर् ठीक है तो इसको लेकर A इसकोर मैनस B इसकोर के फार्मुला लगा दो A प्लस B और इंटो A माइनस B तो यह हो जाएगा साथ पांच बारा आठ साथ पंदरा रेक सोला घटा दो पंदराम साथ गया ठीक है अब इसको आपको रूट निकान ला है तो इसका रूट जो है देखिए कैसे निकलेगा जैसे एक सो बैसाथ है इसको आम लिख सकते हैं दो गुना इक्यासी ठीक है इसका जो गुनन खंड है और गुना आठ तो यह बन गया आठ दूनी सोला सोलक वर्ग मुल्चार और एक्यासी को वर्गूल नौ यहने नौ चोंग छत्तिस तो कोश्चन में आपको समझने है बच्चों इस इसिति में आपको लम कर्ण और आधार कंडिरधारन जो दिया गया है यहाथ है वहाँ से हम करेंगे चत्तिस तो यहाँ पर देखिए 10 थीटा मिल गया 10 थीटा लम बटे आधार लम आपको कितना दीख रहा है ससत्तर है और आधार कितना निकाल है आप यहाँ से खतिस तो थीटा इछ इकोल टू क्या हो जायेगा 10 थीटा क्मा ससत्तर बटे 36 ठीक है तो यहाँ से आप तेर अमप्लाइज थीटा इस इकोल टू 10 पील तेन इन फास तस्ततर bak्टे 36 ठीक है तो आपने एक रीजर्ड लेकिे थीटा पराबर क्या लिए थे साइन इनवर्स साथर पैटे माटे पैटे 18 और यहाँ पर भी थीटा इस इकूल क्या मिला तैन इनवर्स आप शाथर पैटे Patrol तो दोनो एक फी चीज है बच्यों तो में लिख सकते हैं, साइन इनवर्स आप DJ ठीक बच्चों यह निकालते से हमें आपको इसका refuse नहीं करना है यह fair बार कही है तो हम यहां का उल्लेक करते हुए लिख देंगे therefore sin inverse सा 70 बटे 50 बराबर 10 inverse आप सा 70 बटे 36 जो right hand side है is equal to right hand side इस प्रकार से हम तो यहां पर कौन सा गुण धर्म को उप्योग हुआ है sin inverse x plus sin inverse y यह गुण धर्म को उप्योग हुआ है ठीक बच्चों